सिरकटी देवी रजरप्पा मंदिर का रहाश से माचिन मस्तिके की महिमा की कई पुरानी कथाएं प्रचली थें प्राचीन काल में छोटा नागपुर रज नामक एक राजा राज करते थे राजा की पत्नी का नाम रूपमा था इनी दोनों के नाम से इस हस्थान का नाम रजरूपमा पड़ा जो बाद में रजरप्पा हो गया एक कथा के अन्सार एक बार पूरिमा की रात में सिकार की खोज में राजा दामोदर और भैर्वी नदी के संगा मस्तर बार पहुँचे रात्री विश्राम के दोरां राजा ने स्वप्ण में लाल वस्त धारन की ये तेज मुखमंडल वाली एक कन्या देखी उसने राजा से कहा ये राजन इस आई में संतान ना होने से तेरा जीवन सुना लग रहा है मेरी आज्या मानोगे तो रानी की गोद भर जाएगी राजा की आँखे खुली तो वही इधर उधर भटकने लगे इस बीच उनकी आँखे स्वप्ण में दिखी कन्या से जा मिली वा कन्या जल के भीतर से राजा के सामने प्रकट हुई उसका रूप अलौकिक था यह देख राजा भैभीत ओउटे राजा को देखकर वा कन्या कहने लगी हे राजान मैं चिन मस्त के देवी हूँ कलियूग के मनुष्य मुझे नहीं जान सके हैं जबकि मैं इस वं में प्राजीन काल से गुप्त रूप से निवास कर रही हूँ मैं तुम्हे वर्दान देती हूं की आज से ठीक नवे महीने तुम्हें पुत्र की प्राप्ति होगी देबी बोली हे राजन मिलन हस्थर के समीप तुम्हें एक मंदिर दिाई देगा इस मंदिर के अंदर सिलाखंड पर मेरी प्रतिमा अंकित दिखेगी तुम सुबा मेरी पूजा कर बली चढ़ाओ ऐसा कहकर छिनमस्ति के अंतरध्यान हो गई इसके बाद से ही यह पवित्रतीर्थ रजरप्पा के रूप में विख्यात हो गया एक अन्य कथा के अंसार एक बार भगवती भवानी अपनी सहेलियों जया और विजया के साथ मंदागनी नदी में असनान करने गई असनान करने के बाद भूप से उनका सरीर काला पड़ गया सही हिलियों ने भी भोजन मागा देवी ने उनसे कुछ प्रतीक्षा करने को कहा बाद में सहेलियों के बिनम रागरा पर उन्होंने दोनों की भूप मिटाने के लिए अपना सिर काट लिया कटा सिर देवी के हाथों में आगिरा वा गले से तीन धाराएं निकली वह दो धाराओं को अपने सहेलियों की ओर प्रवाहित करने लगी तभी से एच्छि नमस्तिके कही जाने लगी रजरप्पा के फ़रूप में अब बहुत परिवर्तन आ चुका है तीरत अस्तल के अलावा यह पर्याटन अस्तल के रूप में भी विक्सित हो चुका है आदिवासियों के लिए यह त्रवेडी है मकर संक्रांती के मौके पर लापु स्रधालू आदिवासि और भक्त जन यहां अस्नान वा चौडाल प्रवाहित करने तथा चरण अस्पर्स के लिए आते हैं अब यहां पर्याटन अस्तल का मुख केंद्र है जारखंड की राजधानी रांची से लगबग अच्सी किलोमीटर की दूरी पर माचिन मस्तिके का यह मंदिर है रजरप्पा के भैरवी भेडा और दामोदर नदी के संगम पर इस्तित माचिन मस्तिके मंदिर आस्था की धरुवर है असम के कामाख्या मंदिर के बाद दुनिया के दूसरे सबसे बड़े सक्तफीट के रूप में विख्यात मचिनमस्ति के मंदिर काफी लोख्त्री है